Good morning everybody. तो आज की क्लास में हम लोग आपके स्टार्ट करेंगे अपना new topic geography of India, यानी कि भारत का भूगोल। ठीक है, तो इंडिया की geography को पढ़ने से पहले एक हम बेसिक इंट्रोडक्शन आपके समझ लें इंडिया का, कि इंडिया आपके है कहाँ, लोकेशन वाइज कहाँ आपके सिचुएटेड है, ठीक है, कहाँ आपके किससे इसकी बाउंड्रीज लगती हैं, ठीक, एक ओवरव्यू हम पहले लेंगे आज, उसके बाद में फिर हम चलेंगे डिटेल के अंदर। तो सबसे पहले आते हैं हम पूरे विश्व में, यह है आपके वर्ल्ड। तो वर्ल्ड में सबसे पहले इंडिया है कहाँ, पहले तो हम यही समझ लें, कहीं तो एग्जिस्ट करेगा ना। इस लाइन को क्या बोलते हैं, सबको पता है ना, ये तो जीरो डिग्री लैटिट्यूड या इक्वेटर। इक्वेटर के नॉर्थ में कौन सा हेमिस्फीयर होता है? नॉर्थ हेमिस्फीयर, और साउथ में साउथ हेमिस्फीयर। तो पहले तो ये क्लियर कर लो, इंडिया नॉर्थ हेमिस्फीयर में या साउथ हेमिस्फीयर में, कहाँ है? North east. ये तो सबको क्लियर है ना कि इंडिया आपके कौन से हेमिस्फीयर में? नॉर्थ हेमिस्फीयर, पहला पॉइंट। ठीक, अब दूसरा देखना, ये लाइन कौन सी है? जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड, इसी को हम बोलते हैं आपके क्या, prime meridian. Zero degree longitude या प्राइम मेरिडियन, प्राइम मेरिडियन। तो दूसरा पॉइंट अब आपके ये आया कि आपके ये जो जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड या प्राइम मेरिडियन है, ये फिर पूरी पृथ्वी को दो हिस्सों में बांटेगा, east hemisphere and west hemisphere. ठीक है, तो इंडिया आपके प्राइम मेरिडियन के अकॉर्डिंग किस हेमिस्फीयर में? ईस्ट में। तो दूसरे शब्दों में अगर हम देखें तो इंडिया की जो वर्ल्ड मैप में लोकेशन है वो है नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फीयर, उत्तर पूर्वी गोलार्ध। पहला पॉइंट ये क्लियर हुआ, वर्ल्ड मैप पे दिखाई दे रही है इसकी लोकेशन इंडिया की, उत्तर पूर्वी गोलार्ध। ठीक है, अब इसके बाद में नेक्स्ट आगे समझना। तो ये सबसे पहले तो आपने देखा कि इंडिया की एग्जैक्ट लोकेशन क्या है आपके वर्ल्ड में। तो इंडिया की लोकेशन क्या है? नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फीयर। ठीक है, यह हुआ। अब आगे चले, बनाना है तो बनाते चलना साथ साथ, बनाना है कि समझ में आ गया? हाँ हाँ, स्टार्टिंग से ही है, क्योंकि पूरी क्लास फिगर्स पे ही चलेगी आज की। लिख के याद कुछ नहीं करना, जहां मैप है वहां मैप पे देखना है, बनाना है और समझ के लिखना है।
तो सबसे पहला पॉइंट एक क्लियर हुआ कि इंडिया एग्जैक्ट है कहां, नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फीयर, ठीक है। अब नेक्स्ट, अब आते हैं हम इसमें आगे, अब दूसरा पॉइंट समझना। अब दूसरा पॉइंट, अब सबसे पहले हम ये समझें कि इंडिया अगर नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फीयर में है, ठीक है, तो इंडिया की आपके एक तो होगी लैटिट्यूडनल लोकेशन और एक होगी लॉन्गिट्यूडनल लोकेशन, ठीक। अब लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल लोकेशन से क्या तात्पर्य है? अक्षांश रेखाएं, हॉरिजॉन्टल लाइंस जो लैटिट्यूड होते हैं, लॉन्गिट्यूड यानी देशांतर रेखाएं, वर्टिकल लाइंस। अब देखना यहाँ, अब आपने जब यहाँ इंडिया को देखा तो एक तो आपने देखा क्या, जीरो डिग्री लैटिट्यूड, या इसको हम क्या बोलते हैं, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। ये तो हो गया आपके जीरो डिग्री लैटिट्यूड। सरल शब्दों में बोले तो ये लैटिट्यूड ही हुआ। सारी आपके हॉरिजॉन्टल लाइंस क्या होती हैं, लैटिट्यूड। और ये आपने देखा क्या हो गया, जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड, ये हो गया जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड। अब हमें यहां ये देखना है कि ये जो आपके इंडिया है, ठीक, इसकी अक्षांशीय स्थिति, अक्षांशीय स्थिति का मतलब किस हॉरिजॉन्टल लाइन से किस हॉरिजॉन्टल लाइन तक, यही हुआ ना अक्षांश का मतलब। देशांतरी स्थिति किस वर्टिकल लाइन से किस वर्टिकल लाइन तक, तो इसको देख लो आप इंडिया को। तो सबसे पहले तो आप ये देखो, ये वर्टिकल लाइन की बात करें तो आपके एक वर्टिकल लाइन जो आपके होगी ये यहां से निकलेगी, यही होगी ना जो इंडिया के बिल्कुल वेस्ट से आ रही है। और एक वर्टिकल लाइन आपके कोई हुई वो मान लो यहां से आपके आएगी, ये देशांतरी रेखा हो गई दोनों, ठीक। अब ठीक इसी तरीके से अगर हम अक्षांश की बात करें तो अक्षांश की बात करें तो एक अक्षांश आपके यहां से निकलेगा नीचे से, ये नीचे कोई तो लाइन होगी, तो एक आपके रेखा कहां से निकलेगी, ये ऊपर से। तो सबसे पहले तो ये आप लोग क्लियर कर लो कि अक्षांशीय और देशांतरी स्थिति का मतलब क्या है। अक्षांश मतलब किस लैटिट्यूड से लेके किस लैटिट्यूड तक, और देशांतर का मतलब किस लॉन्गिट्यूड से लेके किस लॉन्गिट्यूड तक, ये होता है इसकी लोकेशन का मतलब। तो सबसे पहले हम आते हैं किस पे, लैटिट्यूडनल लोकेशन पे, अक्षांशीय स्थिति। अक्षांशीय स्थिति देखना, इंडिया कौन से हेमिस्फीयर में, नॉर्थ हेमिस्फीयर। तो अब इसकी अगर हम अक्षांशीय स्थिति को अगर हम आपके देखें, ठीक, तो इंडिया आपके ये है, ये नीचे का पॉइंट ये है ना, इंडिया की जो अगर हम आपकी सिचुएशन देखें तो ये 8.4 डिग्री नॉर्थ, ये सबसे नीचे वाली अक्षांश रेखा है, और ये जो सबसे ऊपर है सैंतीस छह नॉर्थ। इसका मतलब इसका अक्षांश रेखा आठ चार नॉर्थ का मतलब क्या है, इंडिया का जो सबसे दक्षिणी भाग है वहां से निकलती है आठ चार नॉर्थ लैटिट्यूड, और इंडिया का जो सबसे उत्तरी भाग है यहां से निकलता है सैंतीस छह नॉर्थ लैटिट्यूड, ठीक, क्योंकि इंडिया नॉर्थ हेमिस्फीयर में, तो इंडिया के सारे लैटिट्यूड नॉर्थ में आएंगे और सारे लॉन्गिट्यूड ईस्ट में आएंगे, क्योंकि इंडिया ईस्ट हेमिस्फीयर में। तो इंडिया के जो सबसे बेस्ट पार्ट से निकलती है ये आपके लॉन्गिट्यूड है अड़सठ सात ईस्ट, ठीक, और जो सबसे ईस्ट से निकलता है ये लॉन्गिट्यूड है आपके संतानवे पच्चीस ईस्ट। तो सबसे पहले तो ये पोजीशन क्लियर हुई इंडिया की, ठीक। तो इंडिया का अक्षांशीय विस्तार आठ चार नॉर्थ से सैंतीस छह नॉर्थ तक, देशांतरी विस्तार अड़सठ सात ईस्ट से संतानवे पच्चीस ईस्ट तक, ठीक है। अक्षांश यानी हॉरिजॉन्टल लाइंस और देशांतर यानी वर्टिकल लाइंस, ठीक है। अब समझना इससे आगे, तो अब यहां आपने देखा कि इंडिया की अक्षांशीय और देशांतरी स्थिति। तो सबसे पहले अक्षांशीय स्थिति।
क्लियर हुआ अक्षांशीय स्थिति? आठ चार नॉर्थ से सैंतीस छह नॉर्थ, ठीक। अब लॉन्गिट्यूडनल आपके एक्सपेंशन, अब लॉन्गिट्यूड देखो किससे किस लॉन्गिट्यूड में, अड़सठ सात ईस्ट से संतानवे पच्चीस ईस्ट, ठीक। लैटिट्यूड हॉरिजॉन्टल लाइंस और लॉन्गिट्यूड वर्टिकल लाइन। चलें आगे, बना लिया। अब नेक्स्ट, तो अब अगर हम ओवरऑल देखें आपके, तो इंडिया की सिचुएशन आपके क्या है, आठ चार नॉर्थ से सैंतीस छह नॉर्थ, अड़सठ सात ईस्ट से संतानवे पच्चीस ईस्ट। अब यहाँ आपको समझना क्या है, जो पॉइंट आठ चार नॉर्थ इस अक्षांश पे होगा वो भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु होगा। जो पॉइंट सैंतीस छह नॉर्थ पे होगा वो भारत का सबसे उत्तरी बिंदु होगा। ठीक, जो पॉइंट संतानवे पच्चीस ईस्ट पे होगा वो भारत का सबसे पूर्वी बिंदु होगा, और जो पॉइंट अड़सठ सात ईस्ट में होगा वो भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु होगा। ये पॉइंट तो clear. Northern most point of India, southern most point of India, eastern most point of India और western most point of India. ठीक, तो मेनलैंड का ये आठ चार नॉर्थ मुख्य भूमि का, अभी आइलैंड की बात नहीं चल रही। भारत की मुख्य भूमि कहाँ खत्म हो जाती है? आठ चार नॉर्थ पे। ठीक है, तो अब नेक्स्ट, तो अब यहाँ जो कंसेप्ट समझाना चाह रहे हैं वो क्लियर हुआ। ठीक, भारत का सबसे नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट सैंतीस छह नॉर्थ इस अक्षांश पे होगा, सदर्न मोस्ट पॉइंट आठ चार नॉर्थ इस अक्षांश पे होगा, ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट संतानवे पच्चीस ईस्ट और वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट इंडिया का अड़सठ सात ईस्ट। ठीक है, ये पॉइंट क्लियर हुआ। अब देखना आगे, अब ये पॉइंट आपके हैं कौन से, इसे बनाने की जरूरत नहीं है, ये सिंपल समझ लो, बना चुके हो दोनों। ठीक है, ये नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट सैंतीस छह north, southern most point आठ चार नॉर्थ, ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट संतानवे पच्चीस ईस्ट, वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट अड़सठ सात ईस्ट। ठीक, इन जगह पर कोई तो प्लेस स्थित होगा। ठीक, तो सैंतीस छह नॉर्थ जो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है वो है इंदिरा कॉल, जम्मू कश्मीर। जो आपके सदर्न मोस्ट पॉइंट है आठ चार north Kanyakumari Tamil Nadu, eastern most point Kibithu Arunachal और वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट गुहार माता गुजरात। ठीक, नोट करो इसे।
क्या हुआ, लिख लिया? ये पॉपुलेशन और एरिया आप लोग इसके अंदर मत लिखना, आप तो कहीं दूर लिखना नोट करके, हमने तो लिख दिया जगह बचाने के लिए, आप भी ऐसे ही लिखते जा रहे हो जैसे हमने लिखा है। तो ऐसा का ऐसा कॉपी करने में भी एक समस्या होती है, कॉपी भी करो तो कम से कम थोड़ा दिमाग लगा के करो, क्योंकि पॉपुलेशन एरिया से यहाँ कोई लेना देना नहीं है। नो, नोट पॉइंट करके नीचे लिखना है, ये तो नीचे लिख लो, नोट करके कहीं भी लिख लो, ये तो नोट पॉइंट में लिखाया हुआ है हमने, वो तो उस पर जगह नहीं थी इसलिए लिख दिया है वहाँ, तो आप लोगों ने भी वैसे कैसे ही लिख दिया उसी जगह पे। गुहार माता, ए ए G U A H A R M A T A. तो इंडिया के बारे में अगर हम बेसिक इंट्रोडक्शन देखें तो भारत का सबसे उत्तरी बिंदु है इंदिरा कॉल जम्मू कश्मीर, दक्षिणी बिंदु है आपके मुख्य भूमि का दक्षिणी बिंदु, ये और ध्यान रखना, मुख्य भूमि का दक्षिणी बिंदु है कौन सा? कन्याकुमारी, ठीक है। अगर पूरे भारत का दक्षिणी बिंदु देखें तो फिर आपके इंदिरा पॉइंट अंडमान एंड निकोबार। भारत का पूर्वी बिंदु है किबिथू अरुणाचल और पश्चिमी बिंदु है ग्वारमाता गुजरात, ठीक है। अब याद रखना कि उत्तर से लेके दक्षिण तक, ठीक, उत्तर से लेके दक्षिण तक ये जो आपके इंडिया की लेंथ है कितनी? बत्तीस चौदह किलोमीटर, और पूर्व से लेके आपके पश्चिम तक कितनी है? उनतीस तैतीस किलोमीटर, ठीक है। तो ये जो आप इंडिया देख रहे हो।
तो उत्तर से दक्षिण का मतलब क्या है? ये सबसे जो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट है यहाँ से आपके ये ये पॉइंट है आठ चार नॉर्थ, ये पॉइंट है सैतीस छह नॉर्थ, और ये डिस्टेंस कितनी है? बत्तीस चौदह किलोमीटर। ठीक है, ये ये कौन सा पॉइंट है? ग्वार माता, वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट अड़सठ सात ईस्ट, और ये संतानवे पच्चीस ईस्ट। ये डिस्टेंस कितनी है? उनतीस तैतीस किलोमीटर। ठीक, लेकिन हम फिगर में देखें तो ऐसा लगता है ना उत्तर से दक्षिण ज्यादा है, पूरब से पश्चिम कम है, ज्यादा अंतर नहीं है। उत्तर से दक्षिण है आपके बत्तीस चौदह किलोमीटर आपके डिस्टेंस, और पूरब से पश्चिम है उनतीस तैतीस किलोमीटर। ठीक है, अब समझना इसके बाद आगे। अब इंडिया की अगर हम बात करें तो भारत का जो टोटल एरिया है बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर, पूरे वर्ल्ड का 2.4% एरिया है, और इंडिया वर्ल्ड की सेवन लार्जेस्ट कंट्री है area wise, area wise seventh largest country. Population है इंडिया की आपके 130-140 करोड़ के आसपास, 17.7% वर्ल्ड पॉपुलेशन इंडिया में रहती है। ठीक, सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है इंडिया पॉपुलेशन वाइज वर्ल्ड का। ठीक है, अब इसके बाद में नेक्स्ट आगे समझना, लिख लिया है पूरा, नोटेड। अब ये पॉइंट समझना। तो हमने जो आठ चार नॉर्थ बताया था कन्याकुमारी, ये इंडिया मेनलैंड का सत दक्षिणी बिंदु है, और इंदिरा पॉइंट पूरी इंडिया का दक्षिणी बिंदु है, क्योंकि इंदिरा पॉइंट 6.4 डिग्री नॉर्थ के आसपास है।
कर लिया नोट? तो आठ चार नॉर्थ है जो कन्याकुमारी है आपके, ये भारतीय मुख्य भूमि का दक्षिणी बिंदु है, ठीक। और अंडमान निकोबार में आपके निकोबार आइलैंड में इंदिरा पॉइंट, ये लगभग 6.4 नॉर्थ लैटिट्यूड के आसपास स्थित है। ये आपके क्या है, ये southern most point of India है, ठीक है। तो southern most point of India mainland Kanyakumari और southern most point of India Indira point, ठीक। क्योंकि इस लोकेशन को आप देखोगे तो ये देखो, ये तो है आपके कन्याकुमारी, ठीक, और ये जहां मैप खत्म आपके हो रहा है ना, ये है आपके क्या, इंदिरा पॉइंट, यानी इंदिरा पॉइंट की लोकेशन कन्याकुमारी से भी नीचे है, ठीक है। अब नेक्स्ट, अब अगला पॉइंट समझना, पहले इस पे समझ लो फिर समझाते हैं इस पे। अब ये देखो, ये कितने डिग्री है आपके लैटिट्यूड, मतलब इंडिया के दक्षिणी हिस्से से जो लैटिट्यूड निकलता है उसे कहते हैं हम 8.4 डिग्री नॉर्थ। तो इससे नीचे जो आपके अक्षांश रेखा आपके होगी उसे कहेंगे हम 8 डिग्री लैटिट्यूड, ठीक। इसके ऊपर जो अक्षांश रेखा होगी उसे कहेंगे हम 9 डिग्री लैटिट्यूड। इसके नीचे अक्षांश रेखा होगी उसे कहेंगे हम 10 डिग्री लैटिट्यूड। ये आपके लगभग यही होगा ना, ठीक। अब यहां देखना, आठ चार से नीचे आठ, ठीक, फिर नौ और फिर दस। अब यहां अगला पॉइंट समझना, आप जो समझाना चाह रहे हैं, ये आठ डिग्री लैटिट्यूड, इसको हम आठ डिग्री चैनल के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से? चैनल। नौ डिग्री लैटिट्यूड, इसे हम नौ डिग्री चैनल के नाम से भी जानते हैं। दस डिग्री लैटिट्यूड, इसे हम दस डिग्री चैनल भी कहते हैं। अब यहां याद रखना कि ये जो आठ डिग्री आपके लैटिट्यूड है, ये है आपके इंडिया के नीचे कौन सा देश?
और लक्षद्वीप का आपके ये सबसे सदर्न मोस्ट आइलैंड है कौन सा? मिनिकॉय। तो आठ डिग्री अक्षांश रेखा या आठ डिग्री चैनल ये मालदीव और मिनिकॉय को अलग करता है। ठीक, नौ डिग्री चैनल मिनिकॉय और लक्षद्वीप को अलग करता है, और दस डिग्री चैनल ये अंडमान एंड निकोबार को अलग करता है। ये याद रखना, अक्सर पूछते हैं आपके कि आठ डिग्री चैनल किसे अलग करे? आठ डिग्री चैनल का मतलब आठ डिग्री अक्षांश रेखा, ये इंडिया से नीचे होगी, ठीक है। तो आठ डिग्री चैनल ये मालदीव और मिनिकॉय के बीच में, नौ डिग्री चैनल मिनिकॉय और लक्षद्वीप के बीच में, और दस डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार के बीच में। पहला तो ये हुआ। अब एक पॉइंट और याद रखना, कभी कभी पूछ लेते हैं, पाक स्ट्रेट, पाक की खाड़ी। अब यहाँ देखना, आप जब इन चैनल को देखोगे, यहाँ पाक स्ट्रेट देख के ऐसा लगता है कि पाकिस्तान वाकिस्तान के आसपास हो गए, पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं है इसका। ये देखो नीचे इंडिया और श्रीलंका के बीच में आपके ये जो देख रहे हो ना आप, ये है आपके पाक स्ट्रेट। तो पाक स्ट्रेट किन दो देशों के बीच में? इंडिया एंड श्रीलंका, ठीक है। तो पाक स्ट्रेट आपके इंडिया और श्रीलंका के बीच में, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो अब इसे नोट कर लो आप।
कर लिया नोट। तो याद रखना आठ डिग्री चैनल मिनिकॉय और मालदीव के अलग करता है, नौ डिग्री चैनल आपके किसको अलग करता है, लक्षद्वीप और मिनिकॉय को, दस डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार को, ठीक है। एक याद रखना पाक स्ट्रेट इंडिया और श्रीलंका के बीच में। इसके बाद में अब नेक्स्ट पॉइंट अगला, अब नेक्स्ट अगला समझना कोस्टल स्टेट्स ऑफ इंडिया, भारत के समुद्र तटीय राज्य। अब भारत के समुद्र तटीय राज्य तो आप खुद ही देख लो, अब ये आपके इंडिया कौन कौन सा समुद्र तटीय है, पहला गुजरात दिख रहा है, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा गोवा, चौथा कर्नाटक, पांचवा केरला, छठवा तमिलनाडु, सातवां आंध्र प्रदेश। अब याद रखना तेलंगाना कोस्टल स्टेट नहीं है, तेलंगाना अंदर रह गया, ठीक है। इसके बाद आठवां उड़ीसा और नौवां वेस्ट बंगाल। तो कुल मिला के हमने देखा कि भारत में कितने कोस्टल स्टेट हैं, नौ। अब इन कोस्टल स्टेट में आपके देखोगे तो अब ये देखना कि इन कोस्टल स्टेट में आपके सबसे ज्यादा आपके कोस्ट लाइन किसकी सबसे बड़ी है, कौन सा दिख रहा है? अब इधर आंध्र प्रदेश भी देख लेना तब बताना। कोस्टल स्टेट यानी सबसे बड़ी कोस्ट लाइन किसकी है? तो अब यहाँ देखना ये आंध्र प्रदेश देखने में बड़ा सा भले ही लग रहा है, लेकिन कोस्टल स्टेट सबसे बड़ी है, यानी कोस्ट लाइन सबसे बड़ी है गुजरात की। क्योंकि गुजरात की कोस्ट लाइन में क्या है, ये जो गुजरात की कोस्ट लाइन है ना, इसमें क्रीक बहुत पड़े हैं। क्या पड़े हैं? क्रीक। एक जगह का ही नाम है यहाँ सर क्रीक, सर क्रीक जगह का नाम है। क्रीक का मतलब उसमें क्रीक बहुत पड़े हैं, ठीक है। तो क्रीक में क्या है, जैसे कि कोई चट्टान है, ये चट्टान है, समुद्र का पानी इससे टकराया, अब समुद्र का पानी इससे टकराया तो इसे काटता जाएगा, काटता जाएगा तो इसको ऐसे कर देगा, तो अगर ये ऐसे जुड़ी है तो कोस्ट लाइन ये होगी, अब ये अगर ऐसे हो गई तो कोस्ट लाइन अब ऐसे काउंट होगी इसकी, तो कोस्ट लाइन इसकी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो आपके लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन या लार्जेस्ट कोस्ट लाइन है गुजरात, आंध्र प्रदेश की सेकंड नंबर पे, और सबसे कम, अब छोटा तो गोवा ही लग रहा है तो सबसे कम इसी का ही होगा, ठीक है। अब ये जो गोवा की कोस्ट लाइन है इसे तो हम भारतीय एक दो दिन में पैदल ही घूम डालते हैं पूरा, गोवा यही करने तो जाते हैं लोग, दो दिन में सारा घूम डालते हैं। हाँ, ये और जरूर याद रखना कौन सी स्टेट आपके ये कहाँ है, ये तो पता है ना, ये कौन सा सी है, अरेबियन सी, और ये कौन सा है, बे ऑफ बंगाल। तो जितने भी ईस्ट कोस्ट पे स्थित है सब बे ऑफ बंगाल में, जो वेस्ट कोस्ट पे स्थित है सब अरेबियन सी में, ठीक।
कर लिया नोट? तो लार्जेस्ट कोस्ट लाइन याद रखना Gujarat, then Andhra Pradesh. Smallest coast line है आपकी गोवा। टोटल आपके कोस्टल स्टेट है इंडिया में नौ, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, आंध्रा, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। अब आते हैं इसके बाद आगे। अब नेक्स्ट अगला पॉइंट समझना, साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ, इस रेखा को क्या बोलते हैं हम? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कर्क रेखा। Eighty two and half degree east, इसे क्या बोलते हैं हम? इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, आईएसटी। तो सबसे पहले तो अब ये देखना, अब यहाँ आप एक पॉइंट समझ लो। अब क्वेश्चन आपके एक आता है कि ये जो आपके कर्क रेखा है ये भारत के कितने राज्यों से निकलती है, ठीक। तो कौन कौन से आपके आठ राज्य हैं? पहला मिजोरम, त्रिपुरा। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर किस किस स्टेट से निकल रही है? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट समझना आपके मध्य प्रदेश के बाद छत्तीसगढ़, रांची, सॉरी झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। एक पॉइंट याद रखना, ये लाइन थोड़ी सी ऊपर बन गई है, ठीक। ये एग्जैक्ट अगर हम देखें तो रांची के ऊपर से ही निकलती है ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है ना। कई बार क्वेश्चन पूछते हैं आपके किस स्टेट की कैपिटल ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर स्थित है? रांची ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर स्थित है सीधा। ये थोड़ा सा ड्रॉ करने में क्या है ऊपर हो गई है, नहीं तो ये ध्यान रखना, ठीक। अब नेक्स्ट आगे समझना।
अब यहाँ ये तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर देखा, अब दूसरा समझना, साढ़े बयासी degree east Indian standard time, इस लाइन को हम क्या बोलते हैं, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। अब इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कितने स्टेट से निकल रही है, पहला, दूसरा छत्तीसगढ़, तीसरा और चौथा आंध्र प्रदेश, ठीक, चार हुआ। अब देखना ऐसी कितनी स्टेट है जहां से आपके दोनों लाइनें निकल रही हैं, पांच होगा इसमें, ये और इधर से निकलेगी एमपी के यहां से, ये ध्यान रखना, एमपी में भी आता है 82 एंड हाफ ईस्ट। दो क्यों हो गए, एक एमपी, यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्रा, पांच स्टेट से निकलेगी ये, ठीक। इसको थोड़ा सा और इधर झुका देना, ठीक। तो ऐसे आपके दो स्टेट हैं जहां से ये दोनों लाइन निकलती हैं, एमपी और छत्तीसगढ़, यहां से कर्क रेखा भी निकलती है और यहां से 82 एंड हाफ भी निकलती है, ठीक है। और आपके छत्तीसगढ़ जो स्टेट आप देख रहे हो ना, छत्तीसगढ़ में ये दोनों लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती है, कहीं तो काटेंगी ना, एक ऊपर से आ रही है, एक इधर से जा रही है, तो जहां ये इंटरसेक्ट आपके करती है, ये कहां करेंगी, छत्तीसगढ़, ठीक। तो इस पॉइंट को नोट कर लेना। हाँ।
एक फिगर पे ना बने तो दो अलग अलग फिगर भी बना सकते हो, कर्क रेखा का अलग बना देना, आईएसटी का अलग बना देना।
Name of states where 23 and half north and 82 and east passes. वही तो बोले हैं, आगे वाले से पूछ लो, आगे वाला बता देगा आपके।
कर लिया नोट? तो नेक्स्ट याद रखना, तो आपके कर्क रेखा है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, कहां से पास होती है ये? आठ राज्यों से, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और Mizoram. Indian standard time 82 and half degree east, ये कहां से पास होते हैं? यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड आंध्र प्रदेश। ठीक है, अब नेक्स्ट आगे समझना कि आपके वो है स्टेट जहां से आपके साढ़े तेईस नॉर्थ एंड 82 हाफ ईस्ट दोनों पास आपके होती हैं, ठीक, एमपी एंड छत्तीसगढ़, और वे स्टेट जहां ये दोनों इंटरसेक्ट करती हैं छत्तीसगढ़। ठीक है, हाँ क्या? नैनी, नैनी, नैनी एक प्लेस का नाम है जहां से पास होती है, इलाहाबाद के पास। ठीक है, यही पूछा जाता ना आईएसटी कहां से क्रॉस करती है, नैनी प्रयागराज। चलो इसका आंसर जिस जिसको पता है वो हाथ ऊपर उठाए। हमने बिल्कुल सही लिखा है, जिसको आंसर पता है वो हाथ ऊपर उठाए, सिर्फ इतना बोला है हमने। एक दो तीन चार, बाकी के लोग हाथ क्यों नहीं उठा रहे हो? थोड़ी देर पहले ही तो कराया है। किसको लगता है कि उसे सही आंसर पता है, अब वो हाथ ऊपर उठाओ। जो पूरे पूरे कॉन्फिडेंस में जो ये कह सके कि उसे सही आंसर पता है। कहां से? क्या आंसर होगा? इसीलिए याद रखना कि एग्जाम जब भी हो ना तो आंख कान नाक गला सब खुला रखना।
हमने पूछा है बेस्ट, तो बेस्ट में तो इंडिया है ही नहीं, तो इंडिया नहीं तो स्टेट तो वैसे भी नहीं होगी एक भी। अगर ये आंसर होता ईस्ट तो आंसर हो जाता महाराष्ट्र, यहाँ लिखा है बेस्ट। ठीक है, तो ये देख जरूर लेना कि हेमिस्फीयर भी पूछ रहे हैं इंडिया के कि नहीं पूछ रहे हैं। अब एग्जाम में क्या होता है, सबसे पहले जैसे अपन ह्यूमन एरर कहते हैं, ठीक, ह्यूमन एरर में आपके होता ही है कि हम सारे ऑप्शन देखते ही नहीं। क्वेश्चन में देखा अच्छा 82 है, ईस्ट वेस्ट देखा ही नहीं, सीधा उठा के महाराष्ट्र लगा दिया। फिर बाहर निकले, ओहो ये कैसे गलत हो गया। यही होता है ना, बाहर निकलते ही पांच छह क्वेश्चन तो कहते हैं अरे यार ये कैसे गलत हो गया, और वही पांच छह क्वेश्चन ले जाते हैं डुबा के। ठीक, अब नेक्स्ट, अब आते हैं इंडिया की सीमा रेखा।
कर लिया नोट? तो नेक्स्ट आगे समझना, तो फ्रंटियर, फ्रंटियर यानी कि बॉर्डर लाइन या सीमा रेखा। अब इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया की खास बात आपके यह है कि इंडिया आपके ये दो फ्रंटियर को आपके अटैच करता है। दो फ्रंटियर को अटैच कैसे, अब देखना यहाँ, अब आप यहाँ से आओ, ये यहाँ से देखना, ये जो आप पूरी सीमा यहाँ से देख रहे हो ये आपके कौन सा बॉर्डर है, सरफेस है, कोस्ट लाइन है। ये पूरा जो आप ये जो बॉर्डर देख रहे हो ये है पूरा आपके क्या, सरफेस। सरफेस यानी कि इस पूरे फ्रंटियर को हम आपके कहेंगे क्या, लैंड फ्रंटियर, स्थल सीमा। ये स्थल सीमा हो गई इंडिया की, ठीक। इस पूरे फ्रंटियर को हम क्या कहेंगे, लैंड फ्रंटियर। अब वहीं जब हम आपके नीचे आते हैं इस तरफ, तो अब ये देखना, ये दूसरा फ्रंटियर, दूसरा फ्रंटियर ये, ये हो गया कौन सा आपके इंडिया की कोस्ट लाइन, इसे हम इंडिया की कौन सी लाइन कहेंगे, कोस्ट लाइन। अब सबसे पहले तो याद रखना कि इंडिया का जो लैंड फ्रंटियर है ये है टोटल कितना, 15,200 किलोमीटर। अब ये जो इंडिया की कोस्ट लाइन है, अब कोस्ट लाइन में भी दो पार्ट, पहला तो आपके हम जोड़े मेनलैंड मुख्य भूमि, मुख्य भूमि की कितनी है लगभग 6100 के आसपास, ठीक है, यह हुआ। अब वहीं हम आपके देखें मुख्य भूमि में हम आपके क्या जोड़ दें, अंडमान निकोबार एंड लक्षद्वीप, यानी कि कोस्ट लाइन में हम जोड़ दें मेनलैंड प्लस आइलैंड, तो ये लगभग आपके कितना हो जाता है 7516 के आसपास, ठीक है, यह हुआ। तो अब हम टोटल फ्रंटियर इंडिया का देखें तो कितना, पंद्रह दो सौ प्लस पिचहत्तर सोलह, ये होगा इंडिया का टोटल फ्रंटियर, कुल सीमा, ठीक है। भारत की आपकी मुख्य भूमि की कोस्ट लाइन इकसठ सौ किलोमीटर के अराउंड, और टोटल कोस्ट लाइन जब आइलैंड भी हम मिला दें अंडमान निकोबार लक्षद्वीप तो पिचहत्तर सोलह, और लैंड फ्रंटियर पंद्रह दो सौ, ठीक। तो ये कोस्ट लाइन है आपके, लैंड फ्रंटियर, टोटल फ्रंटियर, ठीक है। अब आते हैं इससे आगे, यहां तक क्लियर हुआ, क्या लिखना है, लिख लिया। तो अब इसके बाद में नेक्स्ट इंडिया दिख रहा है, देखो इसे आराम से दस मिनट, बाकी कल की क्लास में कराएंगे।